वीडियो कॉल्स वीडियो कॉल्स वीडियो कॉल्स वीडियो कॉल्स बहुत अच्छी होती हैं पर कुछ वीडियो कॉल्स ऐसी होती हैं जिनको रिकॉर्ड करना होता है कुछ का मतलब तू समझा नए तू समझा नहीं और इन वीडियो कॉल्स को रिकॉर्ड करने के लिए वाट जिसके अंदर आपको कोई recording का option निरेगे जैसे कि आप लोग दोस्तों देख सकते हैं आपको आपको अपर पास पाटिसिपेंट है camera का option है, mute का option है, video बंद करने का option है but there is no option to record your WhatsApp video calls दोस्तों इसी को आज हम लोग solve करने वाले हैं पर उससे पहले मैं आपको दिखायाता हूं कि settings के अंदर भी अगर मैं यहाँ पर यहाँ पर जाता हूं WhatsApp में सेटिंग के अंदर निचे जाता हूं यहाँ और यहाँ पर दोस्तों आप Chat की Settings की बेहा ra है और दोस्तो चाट की सेटिंग के अंदर भी आपके पास कोई option नहीं मिलता कॉल्स का, similarly दोस्तों, अगर यहाँ पर मैं कोई और privacy settings में जाता हूँ और दोस्तों privacy settings में देखता हूँ तो यहाँ पर भी calls के नाम पर कोई setting नहीं देती है और दोस्तों यही कारण है कि WhatsApp के अंदर यह एक तरीके से एक problem है जिसमें आप किसी की भी WhatsApp की वीडियो calls को record नहीं कर पाते officially अरे रोईए मत क्योंकि यह trick आपके बहुत काम आएगी इस trick में बताऊंगा मैं आपको how to record WhatsApp वीडियो calls क्यों आपका दिल भी पर एक सेकिंड आप ऐसा करना क्यों चाहते हैं अच्छा लगता है मुझा बहुत मसाता है पर मेरे साब से शक करना अच्छी बात नहीं है यह बड़ी अच्छी बात कही है पर अगर तब भी आपको record करनी है तो अपना धरम तो है आपको पता ना तो भाई देखो solution पानी के तरह साफ है आपको करने है कुछ step step number one दोस्तो वाटसेब की video calls को record करने के लिए आपको step one में क्या करना है आपको सबसे पहले उस number पर जाना है इसको आपको call करना है और दोस्तो यहाँ पर आप video call पर tap कर दो दोस्तो जैसी यहाँ पर tap होने के बाद मैंने यहाँ पर दूसरे phone में आप देख सकते हैं दोस्तो आप यहाँ दूसरे phone पर देख सकते हैं यहाँ पर call आ चुकी है दोस्तो मैं इसको यहाँ पर उठा देता हूँ वीडियो call को मैं उठा देता हूँ की कुछ settings करनी है तो दोस्तों screen recorder वाले icon को आप press करके रखेंगे कोई भी phone में हो तो आप उसकी setting खोल पाएंगे अगर आप यहां से नहीं खोल पाते हैं तो आप सेटिंग्स में जाके screen recorder की settings को भी खोल पाएंगे दोस्तों यहां पर खोलने के बाद आपको बस एक ठीज कर दियान रखना है यहां पर जो sound source है उसके दोस्तों आपको माइक करना है जनरली वो by default system sound या म्यूट पर होता है आपको यहां पर दोस्तों माइक कर लेना है step 3 दोस्तों जो step 3 है उसमें दोस्तों आपको अब यह जो वीडियो कॉल हो रही है हमारी अब हम लोग इसको वीडियो कॉल को screen record को on कर देंगे यहां से और जो screen record on करने के मैं यहां पर tap कर देता हूँ और मेरी वीडियो को आप देख सकते हैं यहां पर चल रही है अब दोस्तों मैं आपको just example देने के लिए मैं क्या करूंगा मैं यहां से एक बार पहले इसका mic हटाऊंगा अभी यह जो दो बंदा है लेक्षाम अप माइक यहां मेरी तेंग हां बत दोस्तों आपको प्रफोन से मैंने जस्ट अभी एक recording करिए दोस्तों अभी आपको इस screen record को off कर लेना है आप अभी हम चलेंगे दोस्तों screen recording के अंदर और दो screen recording में जब आप इसको play करेंगे दोस्तों आप लोग सुन सकते हैं यहां पर हमारी जो recording है बेकुल साफ सुतरी हुई है और मज़ेदार हुई है दोस्तों अगर आपको भी वीडियो पसंद आई है तो चैनल को subscribe करें वीडियो को like करें और ऐसी हमें अपने प्यार देते रहें